हेलो दोस्तों, ये video arif के सारस को लेकर है और ये न्यूज़, ये अपडेट कल सुबह आ रही थी और कल सुबह ये video मैंने न्यूज़ पे देखी कि एक रेलवे स्टेशन पे सारस पड़ा हुआ है जो कि घायल है और उसे कोई बचाने भी नहीं आया है, वो ऐसे ही पड़ा हुआ है और उसकी video मुझे इंटरनेट पे मिली। अब यहाँ पर बताया जा रहा है कि ये जो सारस है ये आरिफ का है, आरिफ गुजर का ये सारस पंछी है। और ये जो video है दोस्तों ये बरेली के रेलवे स्टेशन की है, जहां पर एक सारस घायल पड़ा हुआ है और वो आरिफ का बताया जा रहा है कि आरिफ का है, वो वन विभाग से वो भागकर उड़कर आ गया है और वहां पर रेलवे स्टेशन पे वो पड़ा हुआ है, ऐसा बताया जा रहा है न्यूज़ में। और मैंने जब से ये video देखी तो मैंने यहाँ पर छानबीन करना शुरू कर दिया कि ये video कितनी सच है और कितनी झूठ है। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता होगा कि जब से आरिफ का सारस पंछी वन विभाग वाले ले गए हैं, आरिफ काफ़ी ज़्यादा परेशान है और लगातार सरकार से मांग कर रहा है कि उनका जो सारस है उन्हें वापस मिल जाए। यहाँ पर सभी लोग खूब सपोर्ट कर रहे हैं, खूब प्यार दे रहे हैं आरिफ भाई को और यहाँ पर खूब उनको सपोर्ट कर रहे हैं कि उनका सारस उनको मिल जाए, लेकिन फिर भी अभी तक उनका सारस उनके पास नहीं मिला है। अब बात करूँ इस video की, अब इस video की मैं पहले ही बता दूं, इस video की पूरी सच्चाई की मैं नहीं कह सकता हूं, पूरी तरीके से ये तय नहीं है कि ये आरिफ का सारस है या फिर कोई और सारस है, लेकिन इतना ज़रूर पता है कि ये जो सारस है अभी फ़िलहाल आरिफ के पास नहीं पहुंचा है। अब ये वन में विभाग वालों पे है या फिर यहाँ पर यहाँ पर आ चुका है, इसके बारे में अभी पूरी पुष्टि नहीं हुई है। आरिफ भाई के जो यूट्यूब चैनल है, अगर आरिफ भाई के पास सारस आता है तो वो तुरंत आपको अपडेट करेंगे और तुरंत आपको बता देंगे और सभी को पता चल जाएगा पूरी तरीके से। और दोस्तों यहाँ पर सभी लोग पूरी तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं आरिफ का जो पंछी है उनको मिल जाए। और लगातार दोस्तों इस video को शेयर कीजिए और video को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए और इस video को शेयर ज़रूर से कर देना।